नमस्कार, मैं हूं Deepti Jaiswal. बहुत सारे लोग हैं जो Yog gram में इलाज कराने के लिए जाने वाले हैं और Yogpeeth भी बहुत लोग जाना चाहते हैं क्योंकि रूम तो मिल नहीं रहा है Yog gram में। तो ऐसे में बहुत लोगों को सजेस्ट भी किया जा रहा है कि वो Yogpeeth में इलाज कराएं। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो Yogpeeth में इलाज कराने के लिए सोचते हैं, लेकिन उनको वहाँ पे पंचकर्मा षष्टकर्मा दिया जाता है, लेकिन ऐसा भी हालत आ जाता है कि उनके रिलेटिव को बाहर में स्टे कहीं पे करना पड़ता है। तो वाल्मीकि आश्रम है जहाँ पे आप फ्री ऑफ कॉस्ट में रह सकते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे भोजन भी मिलता है और कई लोगों को पैसा पे करना पड़ता है। तो क्या कंडीशन है कि जिनको पे करना पड़ता है और वाल्मीकि आश्रम में रहने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए होते हैं, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो अक्सर लाते रहती हूँ। Yog gram या Yogpeeth जाने के लिए या तो हम ट्रेन से हरिद्वार पहुंचते या फिर हम फ्लाइट से पहुंचते। तो फ्लाइट आपका देहरादून हो गया, तो देहरादून से आप डायरेक्ट टैक्सी करके आप वाल्मीकि आश्रम आ सकते हैं। मेरी एक सब्सक्राइबर है जो 2 दिन पहले ही देहरादून एयरपोर्ट से डायरेक्ट वाल्मीकि आश्रम आई, तो उनको 1200 का टैक्सी फेयर पड़ा और वो वाल्मीकि आश्रम आई क्योंकि उनको Yog gram जाना था। एक दिन पहले वो पहुंची थी, बुकिंग डेट से एक दिन पहले, क्योंकि बहुत लोगों का ट्रेन का ऐसा हो जाता है कि एक दिन पहले पहुंचना पड़ता है। तो ऐसे में मैं हमेशा सजेस्ट करती हूँ अपने सब्सक्राइबर को कि आप वाल्मीकि आश्रम में रहिए क्योंकि वहाँ पे रहना खाना फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है। जो स्टार्टिंग का जो 3 दिन होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहना और खाना होता है, लेकिन 3 दिन के बाद अगर आपको रहना पड़े, क्योंकि Yogpeeth में भी इलाज कराने के लिए लोग जाते हैं, बहुत सारे रिलेटिव होते हैं, तो जैसे कि कोई पेशेंट गया, पेशेंट के साथ उनके मम्मी पापा भाई या फ्रेंड लोग रहा, तो उनको कहीं बाहर में स्टे करना पड़ा कम खर्च में। तो ऐसे में वाल्मीकि आश्रम मैं सजेस्ट करती हूँ क्योंकि स्टार्टिंग का 3 दिन तो रहना खाना फ्री है, लेकिन 3 दिन के बाद आपको चार्ज देना पड़ता है। अगर नॉन एसी रूम ले रहे हैं, 2 सिंगल बेड है, तो आपका 225 पर डे पड़ेगा। लेकिन अगर आप डॉर्मेट्री वाला ले रहे हैं तो 75 रुपीज़ पर डे पड़ेगा। जो वाल्मीकि आश्रम है वो टोटल 3 फ्लोर का है। ग्राउंड फ्लोर में मैं बताती हूँ 53 रूम है, फर्स्ट फ्लोर में 90 रूम है, सेकंड फ्लोर में 87 रूम है और थर्ड फ्लोर में 84 रूम है। तो रूम में 2 सिंगल बेड भी रहता है और या तो किसी में 3 सिंगल बेड भी रहता है, कहीं कहीं 5 सिंगल बेड का भी कोई रूम रहता है। तो जो मेरी सब्सक्राइबर थी वो अर्थराइटिस पेशेंट थी, तो अर्थराइटिस पेशेंट तो सीढ़ी तो चढ़ नहीं सकती, तो उन्होंने कहा मुझे ग्राउंड फ्लोर दे दीजिए, तो उनको ग्राउंड फ्लोर मिल गया। और सिर्फ 5 मिनट के अंदर, जैसे वो पहुंची 5 मिनट के अंदर उनको रूम भी दे दिया गया। लेकिन जैसा कि अभी कोविड का टाइम चल रहा है, तो वाल्मीकि आश्रम में रहने के लिए आपको कोविड निगेटिव रिपोर्ट दिखाना पड़ेगा, वरना आपको वहां पे रूम नहीं मिलेगा। और अपना एक आईडी प्रूफ भी देना पड़ेगा। अगर हस्बैंड वाइफ है तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेकर के जाइए, क्योंकि एक दंपति थे जो गए थे, उनके पास मैरिज सर्टिफिकेट नहीं था, तो उनको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ा। 1 घंटे तक प्रॉब्लम, मतलब उनको रिक्वेस्ट किए कि हाँ हाँ हम लोग हस्बैंड वाइफ है रूम दे दीजिए, पर वो लोग नहीं माने। 1 घंटे के बाद किसी तरह वो मोबाइल के थ्रू उनको अपना मैरिज सर्टिफिकेट दिए, तब जाके उनको रूम मिला। तो ये केस मेरे पास आ चुका है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ।
और वाल्मीकि आश्रम में रहने के लिए बहुत सारे रूल फॉलो करने पड़ते हैं। इसको जानने के लिए आप राइट साइड का वीडियो देखिए, वाल्मीकि आश्रम के बारे में बताया गया है। और जिनको Yog gram में रजिस्ट्रेशन कराने के बाद पेमेंट करने की दिक्कत आ रही है तो वो लेफ्ट साइड का वीडियो देखिए, इसमें सब कुछ बताया हुआ कि कैसे आपको पेमेंट करना है।